भी है और पॉलिसी भी है तो कहाँ से करें शुरुआत?
जी। हाँ एक्सपायरी हो गई वापस याद <laughs> नहीं हुई हाँ।
<laughs> मतलब नई एक्सपायरी नई सीरीज की शुरुआत चलिए <laughs> रिफ्रेम करता हूँ, नई सीरीज की शुरुआत भी है और पॉलिसी भी है, कहाँ से करें शुरुआत सर?
अरे बड़ी मुश्किल से खत्म करवाई है। हाँ हाँ।
दोनों इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स हैं बाजार के।
पहले नई सीरीज की बात कर लेते हैं, जिसका हमें पता है, <laughs> पॉलिसी का पता नहीं है, अंदाज है।
नई सीरीज की बात कर लें जी। हम्म।
आज के लिए सबसे बढ़िया अगर हमारा लोकल ट्रिगर है तो एक ही है दीप, और वो ये कि हमारी नई सीरीज शुरुआत हो रही है।
जी। नई सीरीज हम्म।
क्यों? पहली चीज, पुरानी सीरीज में जो कुछ भी खराबी हुई, मार्केट गिरे,
आई थिंक तीन सीरीज के बाद हम नेगेटिव हैं,
हाँ तीन सीरीज के बाद नेगेटिव हुए थे। आ, हमने अगस्त, जुलाई और जून तीनों, नहीं नहीं दो सीरीज के बाद, जुलाई और अगस्त की पॉजिटिव थी, जून में थोड़ा सा लास्ट में हम गिर गए थे, 400 पॉइंट नीचे थे।
दो सीरीज, हाँ जुलाई, हाँ जून में एंड में रिकवरी थी, राइट सर, हाँ
सो 1138 पॉइंट गिरे हम निफ्टी पर और बैंक निफ्टी पर 2000 पॉइंट गिरे पिछली सीरीज में। अब अच्छी बात यह है कि ये सीरीज खत्म हो गई, और अच्छी बात इसके साथ है कि जो कमजोर ट्रेडर्स के ऑप्शंस की स्ट्रेटेजी रही होगी, पोजीशंस या कमजोर ट्रेडर्स के रोल ओवर्स हैं वो हुए नहीं। सो पहली चीज ये कि जो लॉन्ग पोजीशन, जिनकी तेजी की पोजीशन है और गिरते बाजार में बिकवाली का प्रेशर उन लोगों की तरफ से जो आता है वो खत्म हुआ।
हम्म राइट,
ये बड़ी रिलीफ है। देखिए दो तरह के लोग बेचते हैं, एक तो जिनको शॉर्ट करना है, है ना, शॉर्ट करने वाले अलग तरीके के प्राणी हैं, और दूसरी तरफ शॉर्ट करने के बाद जो मार्केट नीचे आता है उसमें जो तेजी करने वाले ट्रेडर्स हैं, या तो उनसे पोजीशन संभलती नहीं मार्क टू मार्केट लॉस की वजह से, या डर लगता है कि और गिर जाएगा, अठारह हजार वाला सत्रह हजार हो गया, सत्रह हजार वाला सोलह हजार हो जाएगा, तो उस चक्कर में वो पोजीशन बेचते हैं। तो ऐसे में शॉर्ट सेलर को और हिम्मत मिलती है और प्राइस इंपैक्ट ज्यादा आता है। सो एटलीस्ट नई सीरीज की शुरुआत में ज्यादा शॉर्ट सेलर्स तो बचे नहीं, कमजोर वाले तो एटलीस्ट कल खत्म हो गए, पहली चीज।
नहीं बच, यस, हम्म
दूसरी सबसे बड़ी चीज इस सीरीज की दीप वो है कि एफ I S की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन हम तेरह परसेंट पे कर रहे हैं, और ये तेरह परसेंट की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन बहुत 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 कम है, ऑलमोस्ट कोविड टाइम के लॉस पे है।
कोविड के समय, यस सर,
ठीक है, इस बीच में एक बार जरूर पंद्रह परसेंट हुई थी एफ I S की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन, और वो हुई थी जून सीरीज की शुरुआत में। अब ध्यान से सुनिएगा, अब जो मैं आपको डेटा बता रहा हूँ, माफ कीजिएगा, जुलाई सीरीज की शुरुआत में, तो जिस दिन जुलाई सीरीज की शुरुआत हुई थी उस दिन हम इंडेक्स पे लॉन्ग पोजीशन पंद्रह परसेंट पे शुरू हुए।
पंद्रह परसेंट पे
जुलाई की सीरीज में और अगस्त की सीरीज में बाजार ने जबरदस्त एक्शन दिखाया।
यस,
जुलाई की सीरीज में 1150 पॉइंट बढ़े और अगस्त में 600 पॉइंट बढ़े।
हम्म
चलो अगस्त छोड़ भी दो, तो जिस सीरीज में आपने 15 परसेंट के साथ शुरुआत की वहां 1100 पॉइंट की तेजी बनी थी, साढ़े ग्यारह सौ की निफ्टी में बनी थी, और बैंक निफ्टी 4000 पॉइंट जुलाई की, तो मतलब आप सोच सकते हो कि ड्रीम सीरीज थी।
ग्यारह सौ पॉइंट yes sir, correct sir,
ठीक है, अब तीसरा पॉइंट बताता हूं जिससे आपका मूड ठीक हो जाएगा। ठीक तो हो गया और अच्छा हो जाएगा।
एक इंटरेस्टिंग चीज है October की सीरीज के बारे में, 2010, 2010 से लेकर 2021 तक, ठीक है, 12 सीरीज होगी आपकी, 10 को भी गिन रहा हूं इसलिए। 12 सीरीज में से दीप 11 सीरीज में October की सीरीज पॉजिटिव रही है।
वाह, हाँ, जब गिरी हम्म।
सिर्फ एक 2018 को छोड़ दीजिए, 8% घटी थी। 2018 के अलावा 12 में से 11 सीरीज, शायद 2018 में भी मुझे नहीं पता किस वजह से नीचे रही होगी, I don't know, अब याद नहीं आ रहा। लेकिन बाकी आप देखिए, और 3 से 6% के रिटर्न आसानी से आते हैं।
आते हम्म।
सो आई थिंक October की सीरीज के लिए हम तेजी के लिए डेटा के लिहाज से हर तरह से तैयार हैं, हर तरह से।
तैयार है,
रिस्क एक ही ग्लोबल है, बिल्कुल है, वो रिस्क हमेशा रहेगी। बट अगर लोकल ट्रिगर्स के लिहाज से देखें, लोकल डेटा के लिहाज से देखें, और मैं ये नहीं कह रहा कि ऐतिहासिक तौर पे हमेशा October में बढ़ते हैं इसलिए इस बार भी बढ़ना चाहिए। हर साल दिवाली नवंबर में आती है, इस बार October में भी आ रही है, तो मतलब थोड़ा प्रीपोन भी होता, तो जरूरी नहीं उस हिसाब से बढ़े कि बारह में से ग्यारह साल बढ़े तो चलो बढ़ना ही चाहिए। वो एक आपका माइंडसेट बताता है। लेकिन जब डेटा आपको ये बता रहे कि अगर तेरह परसेंट की इंडेक्स लॉन्ग पोजीशन के साथ एफ आई अगली सीरीज में जा रही है, रोल ओवर हुए हैं पिछली सीरीज से ज्यादा, एक करोड़ चौदह लाख शेयर निफ्टी के, शॉर्ट साइड पे रोल ओवर ज्यादा हुए, लॉन्ग साइड पे नहीं। सो अब अगर शॉर्ट साइड के रोल ओवर्स हैं, मुझे ये बताओ कि जल्दी किसको ट्रेड खत्म करने की, जिसने शॉर्ट किया उसको काटने की जल्दी है, नहीं कि जिसने लॉन्ग किया उसको निकलने की जल्दी, क्योंकि उसने तो पहली चीज तो ये कि जिसने लॉन्ग रोल ओवर किया उसने सोलह आठ सौ पे किया है और कम किया है, तो शॉर्ट साइड के जो रोल ओवर हुए, तो ये सारे डेटा ये बता रहे हैं कि October की सीरीज एक अच्छा परफॉर्मेंस देने को तैयार है, हंड्रेड परसेंट।
हम्म। हम्म। करेक्ट, यस, कम किया, हम्म। बाउंस बैक के लिए,
सिर्फ ये चाहिए कि ग्लोबल मार्केट्स बहुत मजबूत हो जाए, नहीं, ये नहीं चाहिए, गिरे नहीं।
राइट, संभले रहे, हाँ,
अगर ग्लोबल मार्केट्स नहीं गिरे तब भी October की सीरीज में आप पॉजिटिव हो जाएंगे, ठीक ठाक सा प्रदर्शन दो तीन परसेंट का तो आराम से कर लेंगे।
हो जाएंगे,
और अगर इस बीच ग्लोबल मार्केट बढ़ गए तो फिर छह से आठ परसेंट की सीरीज भी बन जाए तो क्या कहना।
समझ, हम्म, नथिंग रियली, हम्म,
सो मैं थोड़ा October को लेकर पॉजिटिव और ऑप्टिमिस्ट हूं। और दूसरी चीज जो हम पिछले हफ्ते से लगातार करें, इस मंडे से, ये पूरा हफ्ता आपको वोलेटिलिटी के साथ निकालना है।
चलिए, हम्म, यस,
अगले वीक से आपकी वोलेटिलिटी कम होगी, पहली चीज।
कम हो जाएगी,
दूसरी चीज, हर एक एक परसेंट निफ्टी के फॉल पर आपको लगाना है।
बिल्कुल,
आज फिर से अगर आपको डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट नीचे मिल जाता है निफ्टी, वापस से पैसा लगाइए अगर आप नो इंस्टॉलमेंट में लगा रहे हैं तो। और अगर आप चार इंस्टॉलमेंट में लगा रहे हैं, पच्चीस परसेंट आपका जा चुका है, पच्चीस परसेंट आज और जाना चाहिए।
समझ गया,
पचास परसेंट तक आज इन्वेस्टेड हो जाइए, बाकी पचास परसेंट October के महीने में लगाएंगे।
हम्म, गॉट इट, ठीक है सर,
ठीक है, क्लियर है, डन।
डन।
और।
तो चलिए सीरीज के लिए तो अच्छा व्यू बन रहा है, ओवरसोल्ड मार्केट हैं, एक बाउंस बैक के लिए तो तैयार हो ही रहे हैं।